हलो एवरिवन वेलकम टू चंपक न्यूज चैनल और दोस्तो इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे दिल्ली के अंदर हुए एक बड़े हत्याकान के बारे में जी हैं दोस्तो जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखिएगा हाली में खबर आई है कि दिल्ली के अंदर एक 22 साल की शादी शुदा महीला का कतल हो गया चलिए इस पूरे मामले के ओपर प्रकाश डालते हैं यह घटना हुई 17 सप्तेमबर को दिल्ली के अंदर एक पती पतनी किराय के घर में रहते थे दिल्ली के मौचपूर एरिये के अंदर पुलिस को इसकी खबर मिली 17 सप्तेमबर को 8 बच के 50 मिनट पर सुबह के उन्हें पता चला कि स्ट्रीट नमबर 13 विजय महला मौचपूर में यह घटना हुई है जहां पे एक औरत का कतल हो गया जब वह वहां पे पहुँचे तो उन्होंने देखा कि एक 22 साल की महीला वहां पे मरी पड़ी है उन्होंने जब देखा तो उनकी गरधन पर हमला हुआ था और गरधन पर चोट लगने की कारण वह मृत्त हो गई और बाद में वहां पे जब च्छानबीन हुई तो उनके पती लापता थे उनके पती की अभी भी खोजबीन जारी है चक के दाइरे में अभी उनके पती हैं लेकिन जब तक वैं मिलने ही जाते तब तक इस बात की पुष्टी नहीं हुई है चलिए अब देखते हैं दोस्तो सरकार इस पूरे मामले के उपर क्या एक्षन लेती है आपका इस न्यूस के उपर क्या कहना है मुझे कमेंट सेक्षन में बताएं और इसी टाइब का और कंटेंट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जाद से जाद शेयर करें थैंक यू सो मच